खबर इटावा से है जान आखिर का जन्पत इटावा वासियों को पासपोर्ट बनवाने की सुविधा पोस्ट आफिस इटावा में उपलब्ध हो ही गए आखिर कांदपूर के चकर नहीं लगाने पड़ेंगे और राम नगर फातक पर ओववन बीज कर निर्मार हो या बड़ी गाड़ियों का इटावा स्टेशन पर ठैरा हो हमने जन्पत की समस्या का समधान करने के लिए हमेशा प्रयास किया है जन्पत्रवासियों को पास्पोर याय जिसमें मुक्तिति के रूप में साथ बी जी आई थी पदारी थी उन्होंने उद्गाटन किया उन्होंने बताया कि इटाबा में आप लोगों को पंदे दिन के अंदर बनकर मिल जाएगा अभी जो पासपोर्ट कानपोर से बनकर आते थे उसमें बीच में औरालों कावी ने पांच बार मुख्यमंत्री दिया लेकिन वही टावाज जो ग्रहमंत्री भी रहे हो केंद्र सरकार में वहाज में रांसंकर का्ठेडिया जी को पास्पोर्ट आफिस खुलवाना पड़े तो मुझे लग रहा है कि देश की जनता के प्रत्य ये लोग कितने गंबीर से समझ में आता है हाँ अपने परिवार के लिए अपने सैफाय के लिए किया लेकिन कम से कम जिस जनता ने चुना जिस चिले के नाम से जाने जाते थे यह तो जब ग्रह मंत्री तभी पास्पोर्ट आफिस को जाना चाहिए था लेकिन यह सभाग आधरी रामसंकर कठ जी को मिलना था जनता की सेवा करने का उसर मिलना था उन्होंने आप पास्पोर्ट आफिस का अबेदन किया सरकार ने शिक्रत किया उसके उद्गाटन के पावना उसर पर आई हूं इतावा बास्यों को बहुत-बहुत सब्कामना देती हूं और आधनिया रामसंकर कठेरिय को अपने भारत सरकार के मंती जी का बहुत-बहुत बहुत बहुत आवा आभार विएक्ति करती हूं कि ऐसे गाउं में यह तो बड़ा जिला है मेरा पतेपुर जैसे जिले में भी पास्पोर्ट आफिस बन जाया तो यह मोदी जी कर सकते हैं हर नागरिक को हर सुविजा सरल करता से उपलब दो यहां मोदी जी कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता है तो आज मुझे में आने का उसर मिला बहुत दिनों के बात कारी करता हूं कर आप भी मेरे कारी करता हैं आप भी मेरे परिवार के ही हैं क्योंकि पत्रकार कोई अलग से नहीं होते हैं देश के विकास मे आपका भी आपकी भी बहुत बड़ी भुनका होती है यदि हम में कहीं कमी आए आप उजागर करते हैं तो उनकमियों को पूरा करने का प्रयास करते हैं तो आपका भी बहुत बड़ा योग नहीं इसलिए आपको चौथा यह स्तम्ब बोला जाता है देश के लिए आप गवर्मेंट के रहे वो घौटालों के नाम से जाना गया लेकिन ये नौ साल पाफारे नौ साल मोदी जी के विकास के नाम से हमेसा जंता याद करेगी मैं इतना कहना चाहे तो मैंने बिहार वालों से बहुत बात की है देखिए मैं जाती पर एद्धेपी मैं संत हूं किसी जाती पर विश्वास नहीं करती और ना मोधी जी करते हैं लिए ना मोधी जी ने का गरीवों की एक जाती गरीबी जब तक गरीवों की गरीवी दूर नहीं होगी तम देश को विक्सित कैसे कर सकते हैं तो आप जैसे सपोज मान लीजिए वहाँ निसादों की जन्गर्णा की तो किसी को मला की सूची में डाल दिया किसी को साहिनी की सूची में डाल दिया किसी को किसी सूची में डाल दिया एदि सब को सामभिक रूप से गिंती करते तो समझ में आता कि वहाँ कितने लोग है और था तो वहाँ जाती है जो एक सबसे बड़ी जाती है जिसको आगे आने के लिए देश की सरकार कर रही है जाती है जंगर्णा इसलिए मांग जो कर रहे हैं उनकी नियत में ही खोट है मंदर जी 27 साल में 27 साल तक अभी तक माहिला आरच्छड का मुद्दा संसब में उठता चला रहा है इस बार भी महिला आरच्छड का मुद्दा उठा है लेकिन विपच्छ इसके समर्थन में है लेकिन कुछ विपच्छ के नेता ये कह रहे हैं कि महिला आरच्छड में भी सदन के अंदर बिल आया है वारती जनता पाटी ने हमेसा सपोर्ट किया ये उन्हें के लोग नहीं सपोर्ट कर पई आरथा नियत ही नहीं थी इस बिल को लाने के लिए और मुझे उम्मीद है ये महिला बिल जो आया है मुझे मोधी है तो मुम्किन है जो भी जिस समाज की महिला है हमें भी स्वास है क्योंकि मोधी जी वो सक्षियत है कि जहां भी उनको कमी देखाई पड़ते हैं उसको पूरा करते हैं महिला बिल के लिए जिस तरह से पालिया में पास तो हो नहीं था लेकिन अब उनको लगा कि यह तो पास कलेगी मोधी सरकार तो वो ही दे देना मजबूरी में मजबूरी में किया नहीं तो करते नहीं तो मैं तो मोर्ण जी को धंडिवाद देती है वह भी कमिशन की गठन की कभ से चरच चल रही थी वह भी मोदी जी ने गठन किया तो मैं तो इतना मानती हूं मोदी जी पर मुझे विस्तास हैं जो समाज पिछड़ावा दिखाई पड़ेगा उसको जरूर आगे उठाने के दो जो कोई बिपच्छ अगर आवाज उठाता विरोध करता उसे जेल वेती चाहे पत्रकार हो चाहे संजय सींग है मैं उसके बाद में दूंगी यह बताइए उनके दो-दो मंत्री जेल में है जो मुक्तमंत्री यह कहा है कि मैं सरकारी संसादन नहीं लूँगा सरकारी गाड़ी नहीं लूँगा, सरकारी बंगला नहीं लूँगा और वो बंगला में पर्दों में इतने कितने करोड करच किये पचास करोड के उपर 45-45 इतने पैसा खर्च कर सके यह कहां से आया पूरे देश में चुना लर सकते हैं कहां से पैसा आया यह घोटाले हुए हैं और एक बात बता दें जो अपनी सफाई देता है मैं अन्रोद करना चाहती हूं चाहे वह सपा हो चाहा कोई पार्टी हो यह रोणा बंद करें ओभी सी हो चाह मैलाओं का ओभी सी के नाम से सैफाई पूरा राज करता रहा है और यादो समाज भी अंडे जगाओं का वह भी सम्मान जो मिलना चाहिए नहीं मिलता रहा है उनको परिवार दिखाई पड़ रहा है अकलेश को तो यह कहने की आवश्चता नहीं है यदि संभैधानिक पदों में ले करके प्रदान से सर्पन जिसे मुक्कमंत्री तक सांशत से ले करके यही आपकी मैन पूरी है यदी परिवार बाद नहीं था तो को परिवार अपना दिखाई पड़ता है उपरिवार बादियों से हम ज्वार्ट में दिया था माइवात्व दोनों भी देख लेंगी ऑफ पर पासपोर्ट की सुविदा और पासपोर्ट एलेटिड जो भी सारी सर्विसिस होती हैं जो कि अभी यहां पे लोगों को कानपूर वगेरा जाना पड़ता था पासपोर्ट सेवा के इंद्र क्योंकि बड़ा उपे था लेकिन अब यहां पे क्योंकि यह एक यह प्रोग्राम है इसमें पोस्ट ऑफिसेज में जो रिमोट एरियाज हैं या पर जो छोटे एरियाज हैं जहांके लोगों को दूर तक जाना पड़ता था वो ना जाना पड़े इसी सोच के स्थाप्त हम यह डिपार्टम्ट पोस्ट के साथ मिलके विदेश मंत्राल है अब तक 431 लोगसबाक शेत्रों में बारत वर्ष में यह खोले जा चुके हैं पोस्ट ऑफिसेज में और 432 वा का आज इनाउगरेशन यहां इटावा में हो रहा है इटावा से शिवकुमार सिंग की रिपोर्ट टीवी वन इंडिया निउस